दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, अभिनंदन है आपके अपनी YouTube channel RN Institute Allahabad में। दोस्तों, जैसा कि थंबनेल देख पा रहे हैं, आज एक बार फिर आपके बीच में एक लेटेस्ट मुद्दे पर हम चर्चा कर रहे हैं, यूपी ट्रिपल एस सी लेखपाल नियुक्ति पत्र पर। आपको पता है फाइनली आज की डेट में सुप्रीम कोर्ट में आपके किस जो है कुछ मामले को लेकर सुनवाई लगी हुई थी। तो आज क्या कुछ कैसे हुआ है बिल्कुल इस वीडियो में हम साझा करने का प्रयास कर रहे हैं। लेकिन एक निवेदन आप सभी से करना चाहूँगा कि प्लीज़ अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। सबसे पहले अगर हम आपको बताएँ तो जो यहाँ देख सकते हैं एसएलपी नंबर आपके बीच में दिया जा रहा है जो है बहत्तर पच्चीस और ऑब्लिक बहत्तर उनतीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस, ठीक है। ये दो एसएलपी पर फाइनली आज के डेट में यानी सोलर पंप वाले क्वेश्चन पर सुनवाई होनी थी, ठीक है, लेकिन आपकी सुनवाई नहीं हो पाई, ठीक है। आपको पता है डबल बेंच में सोलर पंप वाला जो क्वेश्चन था वो तो खारिज हो गया था, लेकिन उससे संतुष्ट नहीं हुए अभ्यर्थी और फाइनली उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया और उन्होंने जो है सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की कोर्ट नंबर 16 और कोर्ट नंबर 16 में आज के डेट में जो है इनकी एसएलपी पर सुनवाई थी, ठीक है। लेकिन यहाँ आपको पता है विपक्षी दल के जो वकील थे, अच्छा एक केस आपका जो लगा हुआ है, अगर हम बात करें जो है इक्यावन आठ सौ सतहत्तर वाला केस जो है वो 8 अप्रैल को लगा हुआ है, ठीक है। उसी 8 अप्रैल को हवाला देते हुए जो अपने विपक्षी दल के वकील थे उन्होंने आज के डेट में जो है ये समय बिल्कुल अगर देखा जाए तो बेकार उन्होंने कर दिया, ठीक है। इन्होंने अपनी मांग को रखी और फाइनली कोर्ट का भी यही डिसीजन आया कि चलिए इस केस को लेकर 8 अप्रैल को हम सुनते हैं। और जो पहला केस, ठीक है, जो आपका लगा हुआ है इक्यावन आठ सौ सतहत्तर वाला, उसी में इसे ले जाकर मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। और जो हम लोगों के तरफ से वकील थे मीनाक्षी अरोड़ा जी, ठीक है, उनकी तरफ से जो है काफ़ी अथक प्रयास किया गया, लेकिन आपका जो मामला है वो कहीं ना कहीं जब अटक गया तो अटक ही गया, ठीक है। अच्छा, जो आपकी सुनवाई लगी हुई है कोर्ट नंबर 11 में फाइनली आपकी सुनवाई लगी हुई है। एक स्टेटस हम आपको दिखाना चाहेंगे शॉर्ट ऑर्डर जो एस एल पी बहत्तर पच्चीस और बहत्तर उनतीस को लेकर आ रही है। देखिए आपके बीच में यही वो एस एल पी है, इधर देख सकते हैं। टोटल जो आपके लिए महत्वपूर्ण है उसी को हम दिखाना चाहेंगे। कोर्ट नंबर 26 में आपकी सुनवाई हुई, ठीक है। एस एल पी यहाँ देख सकते हैं बहत्तर पच्चीस और बहत्तर उनतीस जो है डायरी नंबर ग्यारह जो है दो सौ तेईस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस करके ये आपका डायरी नंबर है। Shashank versus state of UP यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। बाकी यहाँ देख सकते हैं ओवर आपका कर दिया गया। मिसलेनियस जो है दो सौ छिहत्तर ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस, यानी इस केस को ले जाकर मैंने आपको अभी बताया कि इक्यावन आठ सौ सतहत्तर के साथ मर्ज किया गया है, यानी इसके बीच जो डेट मिली हुई है फाइनली अगर कहा जाए तो वो भी 8 अप्रैल को ही मिल गई है। अब 8 अप्रैल को देखना ये है कि क्या 8 अप्रैल को हमारा मामला जो है फिनिश होता है या नहीं होता है, ठीक है। वरिष्ठ अधिवक्ता का जहां तक बयान है, उनकी तरफ से भी ये लगातार प्रयास जारी है, ठीक है, कि इस मामले को रफा दफा करके आपका नियुक्ति पत्र दिया जाए, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार आपके फेवर में नहीं है। सत्य हमेशा कटु होता है, मैं बार बार इसी चीज़ का जिक्र कर रहा हूँ। अगर सरकार चाहती है तो फाइनली आज आप नियुक्ति पत्र पा गए होते, ठीक है, लेकिन आपके फेवर में सरकार भी नहीं आ रही है, ठीक है। तो फिलहाल के लिए अब आपका ये परम कर्तव्य बनता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो नियुक्ति पत्र के लिए जो ज्ञापन सौंप रहे थे उस ज्ञापन सौंपने की मुहिम को आगे बढ़ाएं। फाइनली 8 अप्रैल का आप इंतज़ार करें, यानी परसों नरसों आपकी सुनवाई है। जैसा भी होगा इसी चैनल के माध्यम से हम आपको लाइव स्ट्रीम में दिखाने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो फिलहाल के लिए उम्मीद करते हैं कि बातें आप सभी को समझ में आई होंगी। आज का दिन तो आपका बेकार ही चला गया, ठीक है। बचा हुआ आठ तारीख को, लोग आठ तारीख का इंतज़ार कर रहे हैं, जितने भी फाइनल सिलेक्शन वाले साथी हैं, ठीक है। आठ तारीख को हमारा, अच्छा कुछ लोगों के पास ये भी समस्याएं हैं कि बिहार बीपीएससी में उनका सिलेक्शन भी हो गया था, ठीक है, लेकिन जब मेगा शो आयोजित किया गया तो उसी को देखते हुए उन्होंने वहाँ पर रिज़ाइन किया और फटाक से चले आए। उनको लगा कि अब मुझे नियुक्ति पत्र मिल जाएगा, लेकिन उन्हें ये नहीं पता था भैया कि हमारे यहाँ का कानून कितना लचर है, ठीक है। मुंह पर आकर उनका जो निवाला है वो कहीं ना कहीं चला गया, ठीक है। अब उन्होंने एक जगहों से बेरोजगारी तो झेली है, ठीक है, एक जगह मिला और दूसरी जगह उन्हें फाइनली बेरोजगार कर दिया गया। तो ये कहीं ना कहीं बहुत दयनीय स्थिति है, ठीक है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप जहाँ भी हैं, जैसे भी हैं, ठीक है, आप अपने जनप्रतिनिधियों को इसके संदर्भ में ज्ञापन सौंपे सौंपते रहें ताकि 8 अप्रैल को हमारी जो सुनवाई लगी हुई है वो फाइनल हो जाए, ठीक है। तो जैसा भी होगा हम चैनल के माध्यम से आपको ज़रूर बताएंगे। फिलहाल के लिए उम्मीद करते हैं कि बातें आप सभी को समझ में आए होंगे। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो समाप्त करते thanks, धन्यवाद।